ओम शांति। वर्तमान समय जैसा कि हम सभी जानते हैं कि पूरे विश्व भर में कोरोना वायरस का प्रकोप है और हम इतनी मेहनत से सभी अपने अपने एरियाज़ में कितना अपना सिक्योरिटी है, कितने डॉक्टर्स के एफर्ट्स हैं, उसके बावजूद भी हम कितना सेफ्टी मेज़र यूज़ कर रहे हैं इंडिविजुअल लेवल पर भी, लेकिन हम अभी भी इस पर विजय प्राप्त नहीं कर पाए हैं, क्योंकि अभी तक इसका कोई वैक्सीन, कोई दवाई अभी ऐसा नहीं आया कि जिससे हम इसको लें और ठीक हो जाएं। अभी भी कुछ परसेंटेज कहीं बढ़ रही है और कहीं परसेंटेज डाउन हो रही है। तो वर्तमान समय अभी जो रिसेंट की न्यूज़ है उसमें जैसा न्यूज़ में बताया कि इटली में, स्पेन में, इंग्लैंड में ये दोबारा से काफ़ी स्पीड से बढ़ता जा रहा है। तो अब हमें क्या करना है जब हमारे पास कोई वैक्सीन, मेडिसिन नहीं है? तो जैसा हम गाइडलाइन सभी लोग अब तो जानते हैं कि हमें हैंड सैनिटाइज़र यूज़ करना है और मास्क लगाना है और हमें दूरी मेंटेन करनी है, तो ये हम सब कर भी रहे हैं। लेकिन आध्यात्मिक लेवल पे हम अपने मन को, मतलब हम अपने को कैसे शक्तिशाली बनाएं, कहते हैं ना इम्यूनिटी बढ़नी चाहिए, तो हम अपने इम्यूनिटी सिस्टम को कैसे बढ़ाएं ताकि हम इस महामारी के फैलते हुए भी अपने आप को सेफ रख सकें। यह है इंडिविजुअल लेवल पे काम करना। तो उसके लिए मैं आपको अपना अनुभव शेयर करती हूँ कि कुछ भी हो जाए, कैसी भी भयंकर परिस्थिति आ जाए, पहाड़ जैसी परिस्थिति भी क्यों हमारे जीवन में आ जाए, लेकिन हमें भयभीत नहीं होना। इस पर मैंने खुद अपना इंडिविजुअल काम किया है और उस पर सफलता मैंने महसूस की है, जो मैं आपके सामने शेयर कर रही हूँ। अभी in the month of June 2020 में मेरे ही घर में बहुत क्लोज रिलेटिव की शादी थी, वो भी दिल्ली दिल्ली में और फिर हैदराबाद में, हम दोनों, हमको जाना था। तो आप बताइए, जब पूरे पीक पर कोरोना था और वहाँ अपने एकदम क्लोज संबंधी की शादी जिसमें जाना अनिवार्य था, तो मैंने अंदर से थोड़ा लग रहा था कि क्या करें, अवॉइड कर दें, लेकिन वो सिचुएशन अवॉइड करने वाली नहीं थी, मुझे जाना ही था। तो मैंने अपने आप को मेंटली प्रिपेयर किया कि भयभीत नहीं होना। हाँ, जो सेफ्टी मेजर हमें यूज़ करने हैं वो यूज़ करें, बाकी अंदर से जो हम भय में आ जाते हैं कि मुझे भी अफेक्टेड हो जाएगा, मेरा क्या होगा, ये हालत ख़राब हो जाएगी, ये जो हमारा थॉट होता है, हमारे अंदर कमजोरी के जो संकल्प पैदा हो जाते हैं, ये हमें और कमज़ोर कर देते हैं। और बाहर बाहर की जो बीमारियां हैं, वायरसेस हैं, ये हम पर और स्पीड से अटैक करते हैं। तो मुझे जिस दिन दिल्ली के लिए जाना था मैरिज में, मैंने अपने मन को पहले से तैयार किया, चाहे कुछ भी हो जाए मुझे डरना नहीं है, मुझे भयभीत नहीं होना, लेकिन जो मुझे सेफ्टी मेजर्स यूज़ करने हैं वो मैं करूँगी। तो मैंने टैक्सी ली, अकेले टैक्सी से मैं दिल्ली पहुंची हिमाचल से, और सारा मास्क लगा के, हैंड सैनिटाइज़र यूज़ करके, ग्लव्स पहनकर और डिस्टेंस मेंटेन करने के लिए इंडिविजुअल टैक्सी में बैठकर मैं वहाँ गई। तो वो सेफली मैं क्रॉस कर गई। अब दिल्ली में भी शादी में, घर में घर में शादी है और मेरा एक बहुत अहम भूमिका थी जो मुझे वहाँ पर निभानी थी। तो वहाँ पर शॉपिंग भी करने जाना और भी सब लोगों से इंटरेक्ट करना। तो तीन दिन हम लाजपत नगर, जहाँ बहुत ज़्यादा कोरोना फैला हुआ था, वहाँ तीन दिन हम शॉपिंग करने के लिए गए। हमने पूरी शॉपिंग भी की सारे सेफ्टी मेजर के साथ, लेकिन मन में सदा ये निश्चय था, दृढ़ निश्चय करा हुआ था कि डरना नहीं है, अपने को सेफ करना है, लेकिन डरना नहीं है अंदर से। क्योंकि जब मन कमज़ोर हो जाता है या हम भयभीत हो जाते हैं तो बाहर की जो भी बीमारी, कमजोरी या कोई भी आप चीज़ समझो, वो हम पर हावी हो जाती है और फिर हम हेल्पलेस हो जाते हैं। फिर डॉक्टर भी चाहें तो भी हमें क्योर नहीं कर सकते। तो सबसे पहले जो इलाज होता है ना किसी चीज़ का, वो अपने खुद के पास होता है। अपनी अपने को तैयार करना हर परिस्थिति में, कभी भी अपनी हिम्मत नहीं हारनी और डरना भी नहीं है, क्योंकि जब हम डर जाते हैं तो हम ऑलरेडी कमज़ोर हो जाते हैं।
और कमज़ोर पर हर चीज़ वार करती है। तो फिर तीन दिन हमने वहाँ शॉपिंग की, उसके बाद फिर हम बाय एयर हैदराबाद गए। वहीं पर शादी का प्रोग्राम था। तो हम बारह तेरह जो घर के मुख्य लोग थे वो फ्लाइट से हैदराबाद पहुँचे। तो फ्लाइट में भी हमने जर्नी की, लेकिन सारी सेफ्टी मेजर्स, सावधानियों का ध्यान रखते हुए हमने ट्रैवल किया। और फ्लाइट में हमने सबसे पहली फ़्लाइट बुक की जो साढ़े तीन बजे चलती है। तो हमें प्लेन खाली मिला, सीट्स पैसेंजर्स कम थे, मतलब ये अटेंशन भी रखा और डरा भी नहीं, मन में डर पैदा नहीं किया कि क्या होगा। तो ये सिचुएशंस के होते हुए हम बाय एयर हम सभी हैदराबाद पहुँचे। फिर वहाँ पर भी हम जिस स्थान पर रहे वहाँ भी हम लोगों से इंटरेक्ट करें और वहाँ पर भी हैदराबाद के मेन मार्केट में हमने शॉपिंग की, ज्वेलरी की दुकान पर गए, साड़ियों की दुकान पर गए, कपड़ों की दुकान पर गए। लेकिन हमने सच्चाई का भी पालन किया, क्योंकि हमारे साथ सच्चाई और निर्भयता ये दो शक्ति जो मैंने महसूस की, जिससे मैंने सफलता प्राप्त की, वो मैं बता रही हूँ। तो जब हम किसी शॉप पर शॉपिंग के लिए जाते थे, हम पहले ही उनको बोल देते थे कि हम दिल्ली से आए हैं और हम इतने मेंबर आपकी शॉप पर आएंगे। तो पहले से ही वो पूरे सेफ्टी मेजर्स का अरेंजमेंट कर लेते थे और हमारा चेकिंग करके फिर वो हमें शॉप में एंटर कराते थे और फिर वहाँ से हम प्रॉपर शॉपिंग करने के बाद फिर बाहर निकल के आते थे। तो हमने भी सच्चाई से उनको बताया और उन्होंने भी फिर सारा सेफ्टी मेजर यूज़ किया दुकान में एंटर करने के लिए, हमारी चेकिंग की, हमें सैनिटाइज़ किया, दुकान को सैनिटाइज़ किया, ऐसे करके हमने वहाँ पर सारा कार्य किया और कोई भी रुकावट हमारे किसी कार्य में नहीं आई, क्योंकि मन स्टेबल था, मन में डर नहीं था और इस कार्य को संपूर्ण करना ही है और जो भी हमारे साथ आए हैं वो भी सुरक्षित रहें। तो इसलिए उन सब का भी ध्यान रखना और जहां हम जा रहे हैं उन लोगों को भी प्री इंफॉर्मेशन देना कि ऐसे ऐसे हम लोग वहाँ से आए हैं, इतने लोग हैं और आपकी दुकान पर आते हैं। तो उन्होंने भी सारे सेफ्टी मेजर्स यूज़ किए और हमें कहीं मना नहीं किया। फिर शादी का दिन आया, हम लोग 50 लोगों को इकट्ठा होने का प्रोविज़न था, तो हम पचास, फोर्टी एट, फोर्टी फाइव लोग हम वहाँ पे सभी भा इस दोनों साइड से इकट्ठे थे। हमने भी एक अलग से फॉरेस्ट में रिजॉर्ट में किया, लेकिन इतने सब लोग हम असेंबल्ड थे वहाँ पर।
with mask and everything. तो शादी का जो भी फंक्शन था, जिस तरीके से होना चाहिए था, जो स्टेप्स शादी में होते हैं, वो सब हमने प्रॉपर रीति से वहाँ पर किए और सभी लोग वहाँ प्रेजेंट थे। तो बीच बीच में मतलब एज ए इंडिविजुअल लेवल पर मैं सबको वॉच भी कर रही थी कि कहीं ऐसा कुछ तो नहीं हो रहा है कि लोग आपस में डिस्टेंस मेंटेन नहीं कर रहे हैं या मास्क नहीं है या सैनिटाइज़र हम यूज़ नहीं कर रहे हैं। तो और अंदर से भी हमने उनको बात करके यही जैसे अपने मन को संभाल के रखा, निर्भय के साथ उनको भी यही इंस्ट्रक्शंस दी कि आप सिर्फ डिस्टेंस मेंटेन करें और डरने की ज़रूरत नहीं है। तो हमारा जो भी फैमिली फंक्शन था, मैरिज फंक्शन था, वो बहुत अच्छे से हुआ, बल्कि कोरोना टाइम में और भी अच्छे से हुआ। लेकिन हमने सारी सेफ्टी मेजर यूज़ की, वो तो प्राइमरी है। सेकेंडरी जो बहुत इम्पोर्टेंट है कि हमने उसमें हमने डरा नहीं किसी भी तरह से, डर क्रिएट नहीं किया कि कहीं मुझे नहीं, इनको कुछ नहीं हो जाए, इनको कुछ नहीं हो जाए, ऐसा कोई संकल्प मन में आने नहीं दिया। लेकिन अटेंशन प्रॉपर सबको वॉच करना, प्रॉपर सबको अलर्ट करना, वो खुद भी अलर्ट थे, लेकिन फिर भी सबको अलर्ट करके, डिस्टेंस मेंटेन करके जो भी मैरिज का प्रोग्राम होता है वो हमने प्रॉपर तरीके से सेलिब्रेट किया, एंजॉय किया। भोजन को भी अंदर ही बनाया ताकि बाहर का कोई भी चीज़ हमने यूज़ नहीं की, अंदर ही बनाकर और सब सही रीति से प्रोग्राम ऑर्गेनाइज हुआ। तो उसके बाद जब शादी हो गई, फिर हम वापस हमें हैदराबाद से दिल्ली आना था, तो हम कोई पंद्रह जने थे मेंबर्स, उनको फिर हम शादी का पूरा फंक्शन करने के बाद हम वापस बाय एयर दिल्ली पहुँचे सभी, और दिल्ली एयरपोर्ट से ही हम सभी अपने अपनी लोकेशंस पर चले गए। तो सबको गाइड किया, सबको डायरेक्शन दी, सबको निर्भय रखा और हमने सेफ्टी मेजर्स सारी यूज़ की। तो इस भयंकर सिचुएशन में हम डर भी सकते थे कि शादी कैंसिल कर दीजिए, ये प्रोग्राम नहीं हो सकता है, हम नहीं कर सकते हैं, लेकिन हम बाउंड हो गए कि उन्होंने बोला इससे बेस्ट डेट कोई है ही नहीं आगे काफ़ी समय तक, तो इसलिए उसी डेट पर किया गया और इस रीति से हमने सारा किया। और दिल्ली भी हम पहुँचे, फिर हम एक एक वीक तक सब अपने अपने स्थानों पर लॉकडाउन में रहे, होम क्वारंटाइन में रहे और एक महीने तक ये पूरा रिज़ल्ट था कि सब ऑल वेल, शादी भी अच्छे से ऑर्गेनाइज हुई, सभी लोग जो आए थे हमारे रिलेटिव्स वो अपने अपने स्थानों पर भी पहुंच गए और बिल्कुल सुरक्षित थे। तो जो मैंने इसमें कार्य किया, शादी में कोई कार्य नहीं किया, लेकिन सबका मोटिवेशन किया कि इनको भय नहीं होना चाहिए, डर नहीं लगना चाहिए और वो कैसे वो डिस्टेंस मेंटेन करके उनको प्रॉपर सिटिंग कराना, उनका हर चीज़ का ध्यान रखना, उस कार्य को प्रॉपर तरीके से किया, खुद भी निर्भय होकर किया और औरों को भी निर्भय रखा। तो ऐसे कोरोना काल में भी किस चीज़ से हम सेफ रहे? अपने अपने मन को स्टेबल रखने से, निर्भय होने से। तो अभी तो हमारा कोरोना आया है और पता नहीं क्या-क्या हम लाइफ में फेस कर सकते हैं, क्योंकि ये चीज़ भी अचानक, हमने एक पाठ पढ़ा कि ये अचानक आई है, तो पता नहीं कौन सी परिस्थिति फिर अचानक आए या भयंकर आए। तो कैसी भी परिस्थिति हो, हमें अपने आप को डामाडोल नहीं करना, अपने को टेंशन में नहीं लेकर आना है, अपने को कमज़ोर नहीं करना है, निर्भय रहना है। कहते हैं ना, शेर के समान बलशाली बनकर रहना है। तो हम जितना जितना अपने को मजबूत करेंगे, हमारी सोच पावरफुल होगी, हमारे संकल्प पावरफुल होंगे, तो वैसा ही वाइब्रेशन हमारे अंदर से निकलती है और वो हमारे चारों तरफ फैल जाती है और वो हमारी एक प्रोटेक्टिव लेयर का काम करती है। उसके अंदर ऐसी कोई बीमारी या कोई वायरस एंटर नहीं कर सकता। वैसे भी आप देखेंगे कि एक व्यक्ति कमज़ोर है, शरीर से कमज़ोर भी है और एक मजबूत है, तो जैसे सीज़न चेंज होता है ना, तो क्या करता है, सर्दी उसको जल्दी सर्दी लगती है और किसी को कुछ भी नहीं होता।
तो जैसे शरीर से मजबूत बनना है, मन से भी मजबूत बनना है और हर परिस्थिति में निर्भय रहना है और स्टेबल रहना है, तो आप परिस्थिति को सहज क्रॉस कर सकते हैं। ये मेरा अनुभव था कि कैसे हमें हर परिस्थिति में निर्भय रहना है, तो ये आपके सामने रखा। तो आप भी ऐसे ही रहें और परिस्थिति क्रॉस हो जाएगी और हम सेफ हो जाएंगे। ओम शांति।